दोस्तों हमेशे की तरह इतिहास की सरकारों को कोसने पर विपक्षी नेताओं का मखोल उड़ाने, मजाख उड़ाने पर राहूल कांधी के मज़े लेने पर पीम मोदी के भाशन को मीडिया वाले शानदार बता रहे हैं और चणिगर मेर चुनाफ की खबर को दबाने के लिए पीम मोदी के भाशन के चर्चा प्रमुक्ता से की जा रही है लेकिन हकीकत यह है कि पीम मोदी के भाशन की गौरव गगोई ने पोल खोलका रख दी है गौरव गगोई ने बीच भाषन पियम मोदे को टोका तो उनकी जुबान लटखडाने लगी और पियम मोदे की साल बीजेपी नेताओं की हिपोक्रेसी पूरी तरह से एक्सपोज होगी पियम मोदे अपने भाषन के दौरान परिवारबाद पर कटाक्ष कर रहे है और उस दौरान गौरव गगोई क्या कहते है वीडियो में आपको दिखाते हूँ जरा सुनिये शिरुवात से सुनिये पियम मोदे की सर परिवारबाद की बात करते है जहां पर परिवार को पार्टिया लिखी जाती है वो लोकतंत्र के लिए उचित नहीं है हम तो यहां पर गौरव गगोई को जब यहां कहते है कि आपके पार्टि में भी बहुत सारे संसद है बहुत सारे ऐसे नेता है जो परिवारबाद का प्रोडक्त तो है तो फिर पियम मोदे बचाफ में कहते है कि एक परिवार से कई लोग पार्टि में आते है इस बात में कोई बुराई नहीं लेकिन पार्टी पूरी तरह से परिवार की नहीं होनी चाहिए उसके बाद गौरफ गगोई उन पार्टी के नाम बताते हैं जिनके सास मिलकर बीजेपी सरकार चलाती है और जो पूरी तरह एक परिवार की पार्टीयां है जरा वीडियो देखिए क्या कहते हैं गौरफ गगोई हम तो चाहते हैं कि नोजवान लोग आएं लजेपी अकाली दल तो यहां पर गौरफ गगोई चिलाते हैं कि लजेपी और जेजेपी अकाली दल क्या ये पार्टी एक परिवार के प्रोड़क्ट नहीं है तो इस पर पियम मोदी की हालत देखिए कैसे खराब हो जाती है और पियम मोदी सक पकाने लग जाते हैं उनके आवाज लड़ खडाने लग जाती है जरा सुनिए हम भी चाहते हैं कि इसकी चर्चा आप भी करिए हमारे साथ तो यहाँ पर इस बात का तरक पूर्ट जवाब देने की बजाए अकाली दर जेजेपी और लजेपी पर बोलने की बजाए पियम मोदी कहते हैं कि आपकी साथ हमारा कोई विशे नहीं है क्योंकि गौरफ गगोई भी तरंग गोई के ही बीटी है असन की सीयम रह चुके है तरंग गोई तो अब वह कहते हैं कि आपकी साथ विशे नहीं है विशे की इस बात को लेकर है कि एक परिवार की पार्टी पूरी तरह से नहीं होनी चाहिए और यह पीम मोदी बोल जाते है कि गौरफ गगोई ने कहा था कि अकाली तल भी एक परिवार की पार्टी है लजे भी एक परिवार की पार्टी है जे जे पी भी एक परिवार की पार्टी है उस बात का पीम मोदे का कोई जवाब नहीं दे पाते और देखिए एक बार फिर देखिए किस तरीके से उनकी जुपाल लड़ खड़ा जाती है इस बात पर हम भी चाहते हैं कि इसकी चर्चा कीजिए हमारे साथ आपके साथ मेरा विश्य यह नहीं है तो यह हिपो क्रेटिक्स बीजेपी को गटबंदन नहीं करना चाहिए लेकिन हरियाना में जेजेपी के साथ गटबंदन है जमो कश्मीर में भी बीजेपी ने महभूबा मुफ्ती के साथ सरकार चलाई थी बिहार में लजेपी के साथ गटबंदन है जो राम विलास पासवान की पार्टी है अब जिराग पासवान के साथ साथ आगे बढ़ रही है एक परिवार की पार्टी जो है वो लोकतंत्र के लिए खत्रनाक हो सकती है अब आफ सोच कर देखें कि उन नेताओं को कितना बुरा लगता होगा जो बीजेपी के सहयोगी है जो पूरे चाफ के साथ प्रधान मंतरी से मिलते हैं बार बार अभार प्रकट करते हैं और प्रधान मंतरी किसमों से ऐसी बात करते हैं अब परिवार बात को लेकर पिया मोदे के ऐसी हिपो क्रिटिक्स में उन्हें एक्सपोज कर दिया गया और प्रधान मंतरे को कोई तरपुन जवाब नहीं दे पाएं कमेंट बॉक्स पर अपनी रह ज़रूर दे और जादे से जादा अब इस अप्डेट को शेर कर अपने रिए खबरिला चानल के साथ धन्यवाद